कही अन कही बाते शुरू करते हैं लेकर प्रभु का नाम दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी मोटिवेशन कहानी बताऊंगी जिससे आपको अपने पर और विश्वास हो जाएगा और आप दुनिया का कोई भी काम असानी से कर पाएंगे यह कहानी है दो बच्चों की जो एक गाउ में रहते थे बड़ा बच्चा दस साल का था और चोटा साथ साल का दोनों हमेशा एक दूसरे के साथ रहते एक दूसरे के साथ खेलते और एक दूसरे के साथ ही गुमते थे एक दिन दोनों खेलते खेलते गाम से थोड़ा दूर नि बच्चों को इस बात का पता चला तो वह बहुत घबराया उसने अपने आसपास देखा और मदद के लिए चिलाया लेकिन माँ आसपास कोई नहीं था जो उसकी मदद कर सकता था अचानक उसकी नजर पासी पढ़ी बालती पर पढ़ी जिस पर एक रसी बंदी थी उसने बिना कुछ सोचे वह रसी कुए में फेकी और अपने दोस्त को उस रसी को पकड़ने को बोला अगले ही पल वे 7 साल का बच्चा उस 10 साल के बच्चों को पागलों की तरह कुए से बाहर निकालने के लिए खीच रहा था उस छोटे से बच्चे ने अपने दोस्त को कुए से बाहर निकालने के लिए अपने पूरी जान लगा दी आखिरकार वे बच्चा अपने दोस्त को बचाने में कामियाब हुआ और उसने अपने दोस्त को कुए से बाहर निकाल लिया लेकिन उन्हें असली डर तो इस बात का था कि जब वे गाउं जाएंगे तो उन्हें बहुत मार पढ़ने वाली है खैर दोनों तर्ते दर्ते गाउं पहुँचे और उन्हों ने गाउंवालों को खेलते खेलते कुए में गिरने और रसी के सहारे छोटे बच्चे द्वारा बड़े बच्चों को बाहर निकालने वाली पूरी बात बता दी लेकिन गाउंवालों ने उनकी बात पर विश्वास ने किया और हसने लगे कि आखिर एक साथ साल का बच्चा एक दस साल के बच्चों को रसी के सहारे कोई से बाहर कैसे निकाल सकता है लेकिन महां मौझूद एक बुजूर्ग ने उन बच्चों की बातों को भरोसा कर लिया उन्हें सब करीम चाचा कहते थे करीम चाचा गाउं के सबसे समझदार बुजूर्गों में से एक थे गाउवालों को जब करीम चाचा के बच्चों की बात पर विश्वास करने की बात पता चली तो सब इकटे होकर करीम चाचा के पास पहुँचे और बोले चाचा हमें तो बच्चों की बात पर यकीन नहीं हो पा रहा है आप भी पता दो कि ऐसा कैसे हो सकता है गाउओ वालों की बात सुनकर करीम चाचा बोले बच्चे बता तो रहे हैं उन्होंने ये कैसे किया बच्चे ने कुए को रसी फैकी और दूसरे बच्चों को उपर खीच लिया गाउओ वालों को कुछ समझ नहीं आ रहा था कुछ देर बात करीम चाचा मुस्कREाई है और बोले सवाल यहां नहीं है की बच्चे नहीं है कैसे किया सवाल यह है की वे यह कैसे करपाया और इसका सिर्फ एक ही जवाब है कि जिस वक्त वे बच्चा यह कर रहा था उस फ़त उसको वहाँ ये बताने वाला कोई नहीं था कि तू ये नहीं कर सकता यहां तक कि वैपच्चा खुद भी नहीं तो दोस्तो इस कहानी से हमें ये सीखने को मिला कि अगर अपने दिल की सुनोगे तो जिन्दिगी में हमेशा सफल रहोगे और अगर दुनिया की सुनोगे तो तुम भी दुनिया की भीड में कहीं खो जाओगे तो दोस्तो दुनिया की बातों पर ध्यान नहीं दीजिए और अपने पर विश्वास रखे आप दुनिया का कोई भी कार सफलता से कर सकते हैं